आखिर स्वामी विवेकानंद जी ने क्यों कहा कि केरल ब्राह्मणवाद और जातिवाद का Mad Asylum अर्थात पागलखाना है? बाबा साहेब अंबेडकर द्वारा भारतीय संविधान और हिन्दू कोड बिल के निर्माण से पहले कैसी थी हिन्दू महिलाओं की हालत? कहीं Kerala story के नाम पर kerala history को छुपाने की कोशिश तो नहीं चल रहा है? आखिर कैसा था इससे पहले केरल में त्रावणकोर नामक हिन्दू राष्ट्र और क्या था वहाँ हिन्दू महिलाओं और पुरुषों की जात और औकात? क्या बहुसंख्यक हिंदुओं को जन्मना जायते shudra घोषित कर प्रताड़ित करना, उन्हें गुलाम बनाना, उनका शोषण करना और धर्मग्रंथ कहे जाने वाले ब्राह्मण साहित्यों में हिंदुओं को गाली देना और अपमानित करना ही धर्म है? क्या हिंदुओं पर हुए अत्याचार और अन्याय के लिए वैदिक ब्राह्मण धर्म और उसके ग्रंथ उत्तरदायी हैं? किसने छीना था हिंदू महिलाओं से स्तन ढकने का और हिंदू पुरुषों से सर ढकने का मानव अधिकार? अनगिनत हिंदू महिलाओं के साथ छेड़छाड़, दुर्व्यवहार और बलात्कार हुआ, कैसे और क्यों? आखिर ओबीसी पिछड़े वर्गों के संघर्ष को भी दलित संघर्ष का नाम देकर कब तक ओबीसी के इतिहास, विरासत, विचारधारा से उन्हें अलग रखा जाएगा? कन्याकुमारी में आखिर इतने ओबीसी ईसाई कैसे हैं, क्यों हैं? क्या ईसाई में धर्मांतरित होने का कारण हिंदू महिलाओं का शोषण रहा है? संबंधम क्या है और संबंधकार कौन होते थे? आखिर चन्नार विद्रोह के धार्मिक, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक कारण और प्रभाव क्या थे? इस Video में इन्हीं जैसे सवालों के जवाब और केरल के इतिहास के एक अहम हिस्से से हम आपको रूबरू कराएंगे। तो हम आगे बढ़ते हैं। नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मैं हूं dhirendra kumar, bahujan bahumat में आपका स्वागत है।
परम पूज्य बोधिसत्व विश्व रत्न बाबा साहेब अंबेडकर कहते थे कि जो समाज अपना इतिहास नहीं जानता वो कभी भी अपना भविष्य नहीं बना सकता। ऐसा उन्होंने क्यों कहा, आइए हम आपको बताते हैं। केरल में चातुर्वर्ण या जाति व्यवस्था ब्राह्मण धर्म ग्रंथों से अलग रहा है, जैसा कि उत्तर भारत में देखने को मिलता है। केरल सहित दक्षिण भारत में पुरोहित ब्राह्मण वर्ग और राजवंशों को छोड़कर संपूर्ण जनता के साथ शूद्रों जैसा व्यवहार किया जाता रहा है। जैसा कि ब्राह्मण धर्म ग्रंथों में हिंदुओं सहित सभी मानव जाति को जन्म से ही शूद्र घोषित कर दिया गया है, इसलिए ब्राह्मण धर्म ग्रंथों में हर जगह जन्मना जाति शूद्र ये मंत्र मिलता है। और केरल सहित दक्षिण भारत की एक खासियत रही है कि वहाँ वैश्य, जो वर्ण व्यवस्था का ब्राह्मण तंत्र का तीसरा वर्ण है, वो लगभग नदारद रहा है। इतिहास के शुरुआती अवस्था में केरल सहित दक्षिण भारत में चातुर्वर्ण या जाति व्यवस्था नहीं था। प्राचीन काल में ब्राह्मणों के आगमन से पहले लोगों का वर्गीकरण उनके पेशे अर्थात प्रोफेशन के आधार पर किया जाता था। जैसे वालायार अर्थात मछुआरे, दक्षिण भारत में मछुआरों को वालायार कहा जाता था, गायकों को पानार कहा जाता था, कृषकों को कडम्बार कहा जाता था, वर्कर्स को उझावार कहा जाता था, ट्रेडर्स अर्थात व्यापारियों को, व्यवसायियों को वणिकर्स कहा जाता था। केरल में ब्राह्मणों का आगमन लगभग तीसरी से चौथी शताब्दी ईसा पूर्व हुआ, लेकिन वे डोमिनेंट क्लास आठवीं शताब्दी के बाद ही बना। ब्राह्मणों के आगमन से पहले केरल में ज़्यादातर बुद्धिज्म अर्थात बौद्ध धर्म, sanatan dharma या हिंदू धर्म के रूप में अनुसरण किया जाता था। आठवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में ही ब्राह्मण केरल में एक डोमिनेंट क्लास बाकायदा बन सके। उन्होंने बुद्धिस्ट टेम्पल्स को, बौद्ध विहारों को, बौद्ध मंदिरों को तहस नहस किया और हिंदू धर्म या sanatan dharma के रूप में बुद्धिज्म, बौद्ध धर्म से ब्राह्मण धर्म की तरफ लोगों को आकर्षित किया, जो ब्राह्मण धर्म और ब्राह्मणों के संरक्षक के तौर पर भर्ती किए गए, उन्हें क्षत्रिय का दर्जा दिया गया, जो कि ज़्यादातर शूद्रों में अपर कास्ट के नाम से भी जाने जाते हैं। क्योंकि आर्य आक्रमणकारियों को मूल निवासी देसी समाज पे शासन करने के लिए देसी समाज में से ही लोगों को समर्थक के रूप में तैयार करना था, इसलिए उन्हें क्षत्रिय के रूप में लोगों को भर्ती करना शुरू किया, वो भी स्थानीय लोगों में से ही। हालांकि लोगों को क्षत्रिय का दर्जा दिया गया, लेकिन उनकी अवस्था शूद्रों की ही रही। तब ब्राह्मणों ने बौद्ध भिक्षुओं को विस्थापित कर राजा दरबारों में मिनिस्टर्स, काउंसलर्स और प्राइस के रूप में काम करना शुरू किया। चूँकि स्थानीय लोग बुद्धिज्म को फॉलो करते थे, इसलिए ब्राह्मणों ने सबसे पहले बुद्धिस्ट टेम्पल्स, बौद्ध विहारों आदि में घुसपैठ कर उस पर कब्जा किया और लोगों को बुद्धिज्म से brahmanism की तरफ आकर्षित किया। ब्राह्मणों ने बुद्धिस्ट टेम्पल को अतिक्रमित कर अपने इस्तेमाल में लेना शुरू किया और बौद्ध मंदिरों के जरिए बुद्धिज्म की जगह brahmanism को प्रचारित करना आरंभ किया और लोगों को ब्राह्मण धर्म में क्षत्रिय, वैश्य या शूद्र के रूप में भर्ती करना आरंभ किया, जैसा कि ब्राह्मण धर्म ग्रंथ भी इसकी गवाही देते हैं। बुद्धिस्ट टेम्पल्स को अपने कब्जे में लेने के बाद ब्राह्मण बौद्ध विहारों, बौद्ध मंदिरों और उसके अकूत भूमि संसाधनों पर कब्जा करने के बाद भूमि स्वामी के रूप में स्थापित हो गए और इस प्रकार वहाँ के राजनीति, अर्थव्यवस्था, धर्म और समाज को प्रभावित करने लगे। जैसा कि स्वामी विवेकानंद जी कहते थे कि त्रावणकोर India का सबसे ज़्यादा ब्राह्मणवादी राज्य है, जहाँ भूमि का प्रत्येक कण ब्राह्मणों के अधीन है और अगर वहाँ की एक चौथाई हिंदू ईसाई धर्म में या इस्लाम धर्म में धर्मांतरित हो गए तो इसमें मैं उन हिंदुओं को दोष नहीं दे सकता। केरल में ब्राह्मण समुदाय नंबूदरी ब्राह्मण के नाम से जाना जाता है या नंबूदरी के नाम से जाना जाता है और बाकी जनता को शूद्रों का सामाजिक दर्जा दिया गया है, जिसमें से कोई लो कास्ट शूद्र है, कोई अपर कास्ट शूद्र है, कोई लोअर कास्ट शूद्र है, कोई लोवेस्ट कास्ट शूद्र है, जिसमें से अपर कास्ट शूद्र में से ही किसी को क्षत्रिय का दर्जा देकर भर्ती किया गया है तो किसी को अपर कास्ट शूद्र के रूप में ही क्षत्रिय के नीचे रखा गया है। शूद्रों में भी जो लोअर कास्ट शूद्र हैं, जैसे जिसमें ओबीसी आते हैं, और जो लोवेस्ट कास्ट शूद्र है जिसमें एस सी एस टी आते हैं, उनको भी बांट कर रखा गया है सवर्ण शूद्र, अवर्ण शूद्र और इसके साथ साथ सच्छूत शूद्र, अछूत शूद्र के रूप में। जैसा कि ब्राह्मण धर्म ग्रंथों में कहा गया है कि जन्मना जैसे शूद्र, सभी मानव जाति खासकर हिंदू जातियां जन्म से ही शूद्र हैं, जब तक कि वो क्षत्रिय या वैश्य के रूप में अपने को किसी ब्राह्मण के अधीन संस्कारित न करा लें, जिसमें उन्हें क्षत्रिय का प्रमाण प्रतीक के रूप में जनेऊ और क्षत्रिय होने के प्रमाण पत्र के रूप में कुंडली प्राप्त हो। केरल में ब्राह्मणों ने ये प्रचारित करना आरंभ किया कि चातुर्वर्ण अर्थात जाति व्यवस्था, जातिवाद, जो कि इन ब्राह्मण धर्म ग्रंथों पर आधारित है, ये व्यवस्था विष्णु के अवतार परशुराम के इच्छाओं के अनुरूप है और इसलिए ईश्वर ने ब्राह्मणों को दैवी शक्तियां प्रदान की हुई हैं। केरल के सामाजिक व्यवस्था में नंबूदरी ब्राह्मण हमेशा अपने आप को शीर्ष पर रखे और बाकियों को नीच, न्यूनतम स्तर पर रखे। केरल में नंबूदरी ब्राह्मण छुआछूत का पूरे धार्मिक रीति रिवाज से पालन करते थे और हर स्तर के जाति समूह के साथ अलग-अलग स्तर के छुआछूत का व्यवहार करते थे। जैसे अपर कास्ट शूद्र के साथ जो कि आज जनरल कैटेगरी में ज़्यादातर आते हैं, कम छुआछूत का व्यवहार करते थे। उससे लोअर कास्ट shudra के साथ, जो कि ज़्यादातर ओबीसी में आते हैं, उनके साथ उससे ज़्यादा छुआछूत का व्यवहार करते थे। और लोवेस्ट कास्ट, निम्नतर स्तर के shudra, जिसमें एस सी एस टी ज़्यादातर आते हैं, उनके साथ सबसे ज़्यादा छुआछूत करते थे। छुआछूत क्षत्रियों के साथ भी करते थे। जो अपर कास्ट शूद्रों को क्षत्रिय के रूप में भर्ती किया गया, उनके साथ भी छुआछूत किया जाता था, ताकि उनको ये एहसास रहे कि हाँ वो ब्राह्मण से नीचे ही हैं। फिर उनसे नीचे अपर कास्ट शूद्रों को अछूत घोषित किया गया, उससे भी ज़्यादा अछूत लोअर कास्ट shudra ओबीसी को घोषित किया गया, और सबसे ज़्यादा अछूत लोवेस्ट कास्ट निम्नतम shudra एस सी एस टी को घोषित किया गया। जहां आज भी केरल में छुआछूत का बर्ताव होता है, धड़ल्ले से होता है, बस जहां कानून है, व्यवस्था है, वहां थोड़ा छिप के होता है, बारीक होता है, मगर होता है। जैसे केरल में अपर कास्ट shudra नायर जातियां मौजूदा समय में जनरल कैटेगरी में कुछ आती हैं और कुछ ओबीसी में आती हैं। तो जो नायर जातियां होती थी, जिन्हें क्षत्रिय के रूप में भर्ती किया गया, हालांकि उनके साथ बर्ताव shudra के रूप में ही किया गया और उन्हें अपर कास्ट shudra के रूप में भी जाना जाता है। नायर समुदाय नंबूदरी ब्राह्मणों के पास जा तो सकते थे, लेकिन उन्हें छू नहीं सकते थे। ऐसे ही केरल की जानी मानी एझावा जाति, जो कि ओबीसी कैटेगरी में आती है, जिससे महामाता वीरांगना नांगेली संबंधित थी, ओबीसी एझावा जाति को नंबूदरी ब्राह्मणों से 36 कदम दूर रहना होता था और पुलियन जैसी अनुसूचित जातियों को तो नंबूदरी ब्राह्मणों से कम से कम छियानवे कदम दूर रहना होता था। ये था छुआछूत को मेंटेन करने का छुआछूत दूरी। ब्राह्मणवाद के जरिए छुआछूत का यह संक्रमण, छुआछूत की ये दूरी निम्न जातियों में भी संक्रमित किया जा चुका था। जैसे ओबीसी एझावा जाति को जनरल कैटेगरी और ओबीसी में आने वाली नायर जातियों से कम से कम 12 कदम की छुआछूत दूरी मेंटेन करनी होती थी। ऐसे ही अनुसूचित जाति की पुलियन जातियों को अनुसूचित जाति की ही परयन जातियों से छाछठ कदम की छुआछूत की दूरी मेंटेन रखनी होती थी। ब्राह्मणवाद के प्रभाव में पुलियन और परयन नाम की ये अनुसूचित जातियां एक दूसरे के साथ रोटी का संबंध तो रख सकते थे, लेकिन एक दूसरे को टच नहीं करते थे, ताकि जो है उनका जाति धर्म नष्ट न हो जाए, भ्रष्ट न हो जाए और किसी ब्राह्मण द्वारा छुआछूत के पालन न करने के लिए उन्हें किसी प्रकार से दंडित न किया जा सके। ये जो धार्मिक प्रदूषण की भावना ब्राह्मण धर्म ग्रंथों द्वारा प्रतिपादित, ये छुआछूत की दूरी, ये छुआछूत का धार्मिक प्रदूषण केरल में हर जगह पालन किया जाता था। ओबीसी नादर जातियों को भी नंबूदरी ब्राह्मणों से 36 कदम की छुआछूत की दूरी मेंटेन रखनी होती थी और ऐसे ही ओबीसी नादर जातियों को नायर जातियों से बारह फीट की या बारह कदम की छुआछूत की दूरी का पालन करना होता था। ब्राह्मण पुरुषों को अपने से नीचे की किसी भी स्तर के, वर्ण के, जाति समूह के महिलाओं का अपमान करने का अधिकार था। अधिकार ही नहीं, विशेषाधिकार था। केरल में, खासकर त्रावणकोर में ऐसा धार्मिक कानून था कि ब्राह्मण अपने किसी भी अन्यायपूर्ण, अत्याचारी, बर्बर मांग को पूरा न होने पर या उसके मांग को न मानने पर, उसकी इच्छा की पूर्ति न करने पर या उसकी मांग या इच्छा का विरोध करने पर विरोधी को तुरंत मौत की घाट उतार सकता था। इसकी वजह से केरल में महिलाएं बिना किसी शिक्षा, बिना किसी मोरल टीचिंग, बिना किसी संसारिक ज्ञान के किचन और चारदीवारी में बंद रहने के लिए मजबूर थीं। छुआछूत, अस्पृश्यता और अदृश्यता, अनटचेबिलिटी एंड अनसीएबिलिटी की जो ये सामाजिक बुराई थी वो सबसे ज़्यादा महिलाओं को, खासकर हिंदू महिलाओं को प्रभावित की। नायर जातियाँ, जिसमें से कुछ जनरल कैटेगरी में आती हैं, सामान्य वर्ग में आती हैं और कुछ ओबीसी अन्य पिछड़ा वर्ग में आती हैं, उन्हें नंबूदरी ब्राह्मणों ने वर्ण व्यवस्था में, जाति व्यवस्था में रखा तो दूसरे नंबर पर, और हमेशा उनके साथ व्यवहार शूद्रों का ही किया। नायर, जिनके पास अकूत भूमि संपत्ति रही और यहाँ तक कि वो केरल के राज दरबारों में अहम पद पर भी रहे, फिर भी उनके साथ शूद्रों का व्यवहार किया गया। नायरों में लगभग चौंसठ पेशे के आधार पर वर्ग थे, जिन्हें ब्राह्मणों के आने बाद जातियों में तब्दील कर दिया गया, जिसमें से तीन मुख्य थे, इलम, स्वरूपम एवं पद्ममंगलम। इलम ब्राह्मणों के घर में काम करते थे, स्वरूपन क्षत्रियों के घरों में काम करते थे, जो नायरों में ही जो अपर कास्ट shudra थे, जो अपर कास्ट नायर थे, जिन्हें क्षत्रिय के रूप में संस्कारित किया गया, उनके यहाँ काम करते थे। और पद्ममंगलम, ये तीसरी नायर जाति जो मुख्य नायर जाति है, ये मंदिरों में सेवा का काम करती थी। ऐसे ही इन तीन जातियों में भी कई उपजातियां हैं, जिसमें से कोई उच्च जाति नायर है, कोई निम्न जाति नायर है, कोई निम्नतम जाति नायर है, कोई निम्नतर जाति नायर है। नायर जातियों में भी जिसको नंबूदरी ब्राह्मणों ने जाति व्यवस्था में दूसरे नंबर पर रखा, उनमें भी कई रैंक हैं, कई स्तर हैं। नायरों से काम तो क्षत्रियों जैसा लिया गया, लेकिन उनके साथ बर्ताव हमेशा शूद्रों जैसा किया गया। कुछ नायर जातियां तो केरल के कोच्चि राजदरबार में प्रधानमंत्री तक रहीं, फिर भी उन, उनके साथ भी शूद्रों जैसा ही व्यवहार किया गया। जब काम पड़ा तो क्षत्रिय, जब काम नहीं तो शूद्र। क्षत्रिय होने का लालीपॉप देने के बाद भी नायर जातियों पर मंदिरों में प्रवेश से संबंधित कुछ प्रतिबंध लागू थे। नायर जातियां ऑफरिंग्स, बलि और मंदिर की घंटियां छू सकती थीं, लेकिन वो मंदिर के ब्राह्मण पुजारी को छू नहीं सकती थी, उनके पास नहीं जा सकती थी। जैसा कि इससे पहले मैंने बताया कि कितने कदम की या फीट की छुआछूत की दूरी उन्हें मेंटेन रखना होता था। जब ब्राह्मण मंदिर के सामग्रियों को लेकर बाहर निकलते थे तो नायर जातियों को एक साइड में दूरी पे खड़ा होना पड़ता था। ये हाल था क्षत्रिय कहे जाने वाली नायर जातियों का, जो कि अब भी अपने आप को क्षत्रिय होने का गर्व करती है, मगर उनके साथ ऐसा ऐसा होता था। थी तो वो shudra से ही धर्मांतरित क्षत्रिय के रूप में, फिर भी ये नायर जातियों की जातिवादी मानसिकता को देखिए कि फिर भी ये अपने आप को उच्च समझती थी कि कम से कम उन्हें मंदिर में तो जाने दिया जा रहा है, बाकी जातियों को तो उस मंदिर में जाने नहीं दिया जाता, मंदिर से बाहर रखा जाता है। इसी को कहते हैं जातिवाद, जातिवादी मानसिकता। ऐसे ही जाति व्यवस्था में विभाजित दूसरी हिंदू जातियों को भी उनके रैंक, उनके सामाजिक अवस्था के हिसाब से मंदिरों में प्रवेश का अधिकार था। उसी के अनुसार उन पे मंदिर में प्रवेश से संबंधित प्रतिबंध भी लागू थे, जिसमें छुआछूत की दूरी का पालन करना अनिवार्य था। ऐसे ही केरल में एक नादर समाज है जो कि ओबीसी कैटेगरी में आता है। सोलहवीं शताब्दी में त्रावणकोर में ओबीसी नादर जातियों का माइग्रेशन तब हुआ जब त्रावणकोर के राजा ने तमिलनाडु के तिरुनेलवेली पर आक्रमण किया, जिसमें से ज़्यादातर नादर जातियां जो कि ओबीसी में आती हैं वो पालमायरा क्लाइंबर्स रहीं, ताड़ी उतारने वाली रहीं ज़्यादातर। कुछ ओबीसी नादर जातियां नायरों के अंतर्गत जमींदार किसान भी रहीं, और जो ओबीसी नादर जातियां जमींदार किसान थी वो ओबीसी नादर पालमायरा क्लाइंबर्स जातियों से हमेशा अपने आप को उच्च समझती रहीं और पालमायरा क्लाइंबर्स ओबीसी नादर जातियों को निम्न समझती रहीं। जैसा कि आप जानते हैं कि थिरुवल्लुवर के तमिलनाडु में और तमिलनाडु के तिरुनेलवेली में कोई कास्ट सिस्टम नहीं था। वहाँ ब्राह्मण पहुँचे हों या ना पहुँचे हों, लेकिन उनका ब्राह्मणवाद और उनका ब्राह्मण धर्म ग्रंथ का प्रभाव नगण्य था। तमिलनाडु में तिरुवल्लुवर की शिक्षाएं और बुद्धिज्म हावी थी। ओबीसी नादर जातियों का जो अभिजात वर्ग है वो अपने आप को नादन कहता था और दूसरी ओबीसी नादर जातियों से अपने आप को उच्च समझता था, और खुद नादर जातियों के अपर कास्ट द्वारा निम्न समझे जाने के कारण और इग्नोर किए जाने के कारण ओबीसी पलमायरा क्लाइंबर्स नादर जातियों ने ज़्यादातर ईसाइयत को ग्रहण किया, ज़्यादातर क्रिश्चियन बने। लेकिन क्रिश्चियन ईसाई बनने के बाद भी ओबीसी पालमायरा क्लाइंबर्स नादर जातियों के सामाजिक अवस्था में कोई भी सुधार नहीं हुआ, क्योंकि तब भी वहाँ ब्राह्मण तंत्र हावी था। ब्राह्मणवादी राजा और शासन प्रशासन वहाँ शासन राज करते थे। ओबीसी नादर जातियों में ही अपने को उच्च समझने के लिए दूसरी ओबीसी नादर जातियों को निम्न समझा जाता था और उन्हें प्रताड़ित किया जाता था। ओबीसी की ही नादर जातियाँ दूसरी ओबीसी नायर जाति के साथ छुआछूत का बर्ताव करती थी। ऐसे ही केरल की तीसरी महत्वपूर्ण जाति है इझावा, जिससे महामाता नांगेली संबंधित थी। महामाता नांगेली ओबीसी एझावा जाति से ही आती थी। एझावा जाति ओबीसी कैटेगरी में आती है सेंट्रल government के भी और केरल government के भी। एझावा जातियाँ संबंधित थी नायर जातियों से ही, लेकिन ओबीसी एझावा जातियों को अवर्णा अछूत घोषित किया गया था। ऐसे ही दूसरी ओबीसी थिया जाति को भी केरल में अवर्ण अछूत घोषित किया गया था, अर्थात वो अवर्ण शूद्र थे, जिसे एझावा जाति के बराबर ही समझा जाता था। इस प्रकार केरल में चातुर्वर्ण व्यवस्था या जाति व्यवस्था बहुत ही कॉम्प्लेक्स था। उत्तर भारत से भिन्न वर्ण व्यवस्था वहाँ काम करता था। उत्तर भारत का ब्राह्मण तंत्र और दक्षिण भारत के ब्राह्मण तंत्र में यही अंतर था। अब हम आपको केरल में इससे पहले रहे त्रावणकोर नामक एक हिंदू राष्ट्र की तरफ ले जाएंगे। वही हिंदू राष्ट्र जिसकी मांग मौजूदा समय में ज़्यादातर ब्राह्मण और ब्राह्मणवादी हिंदू करते रहते हैं। हम आपको बताएंगे कि त्रावणकोर में हिंदू राष्ट्र कैसा था, वहाँ हिंदुओं की हालत कैसी थी। त्रावणकोर भारत के मालाबार पश्चिमी तट के समानांतर भारतीय प्रायद्वीप के दक्षिण पश्चिम में लगभग सात वर्ग मील के क्षेत्र में फैला हुआ एक राज्य था। उन्नीसवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में त्रावणकोर में सबसे महत्वपूर्ण सामाजिक आंदोलन हुए, जिसका प्रभाव केरल के साथ साथ पूरे दक्षिण भारत में पड़ा, जिसमें सबसे अहम जो सामाजिक आंदोलन था, जिसे चन्नार विद्रोह के रूप में भी जाना जाता है, वो था अपर क्लोथ मूवमेंट, ऊपरी वस्त्र आंदोलन या Breast Tax, स्तन कर के खिलाफ हुआ आंदोलन, जिसमें सोशली बैकवर्ड क्लासेस, bahujan पिछड़ा वर्ग ने अपनी महिलाओं के स्तन ढकने और कमर से ऊपर वस्त्र पहनने के लिए सामाजिक संघर्ष किया। और ये आंदोलन इतना तगड़ा था कि त्रावणकोर राज्य को आखिर में जो ब्राह्मणवादी क्रूर कर थे उन्हें वापस लेना, वरना उस समय की ब्रिटिश सरकार त्रावणकोर राज्य में हस्तक्षेप कर सकती थी। उस समय की ब्रिटिश इंडिया में लोगों के अंदर राष्ट्रीय भावना पनपना शुरू हो गया था। लोगों के बीच मानवाधिकार के प्रति संवेदनाएं और जागरूकता आने लगी थी। इस प्रकार त्रावणकोर सहित पूरा केरल लगभग 40 सालों तक सामाजिक आंदोलनों, जो कि खासकर पिछड़े वर्ग के हिंदुओं ने किया, के झटका सहता रहा, जिसके बाद कुछ अहम और महत्वपूर्ण सामाजिक सुधार हो सके और हिंदू महिलाओं और पुरुषों की जिंदगी में कुछ सुधार हो सका। इन सामाजिक संघर्षों में खासकर ओबीसी एस सी एस टी ने ज़्यादा आगे बढ़कर लड़ाई लड़ी, जिसमें उन्हें यूरोपीय मिशनरियों का भी साथ मिला। ये अलग बात है कि ब्राह्मणवादी media और इतिहासकार इसे ज़्यादा महत्व नहीं देते। त्रावणकोर में हिंदुओं पर उनकी जाति और वर्ण के आधार पर ड्रेस कोड निर्धारित किया गया था कि वो अपनी जाति और वर्ण के हिसाब से किस तरह का वस्त्र, कितना वस्त्र धारण करेंगे। ये उनकी जाति और वर्ण के हिसाब से हिंदुओं पर थोपी जाती थी। गैर ब्राह्मण निम्न जातियों पर कुछ वस्त्रों के पहनने और ज़्यादा वस्त्र पहनने पर धार्मिक प्रतिबंध था। यहाँ तक कि दक्षिण भारत में अपर कास्ट ब्राह्मण महिलाओं को भी कमर से ऊपर कम से कम एक छोटा सा पतला सा हल्का कपड़ा एक कंधे पर पहनना होता था, जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। अगर bahujan पिछड़े वर्ग की कोई महिला कमर के ऊपर कोई वस्त्र धारण कर लेती थी तो उसे ब्राह्मण जातियों द्वारा अपमान समझा जाता था। जैसा कि हम आज भी देखते हैं भारत में कि पिछड़े दलित आदिवासियों bahujan वर्ग को मूछ रखने पर कहीं मारा जाता है, कहीं घोड़ी चढ़ने पर मारा जाता है, कहीं पगड़ी पहनने पर मारा जाता है, कहीं कहीं चप्पल नहीं पहनने दिया जाता। अगर वो नए चप्पल या जूते पहन ले तो उस पर मारा जाता है, नई गाड़ी से चलें तो उस पर मारा जाता है उन्हें, यहाँ तक बराबरी में भी बैठने पर उन्हें मारा जाता है। आज भी मंदिर में प्रवेश नहीं करने दिया जाता। त्रावणकोर सहित पूरे केरल में पिछड़े वर्ग के हिंदुओं को और उनके सामाजिक स्तर को चिन्हित करने के लिए उनके पुरुषों एवं महिलाओं को कमर से ऊपर वस्त्र धारण करने पर प्रतिबंध था। यहाँ तक कि वो छाता लेके नहीं चल सकते थे, जूते नहीं पहन सकते थे और सोने के आभूषण नहीं पहन सकते थे। जैसा कि कई धर्म ग्रंथों में भी लिखा है कि शूद्रों, अतिशूद्रों को काले लोहे का आभूषण पहनना चाहिए, तो वही केरल में और खासकर त्रावणकोर में ये धार्मिक नियम, धार्मिक विधान लागू थे। इस प्रकार चातुर्वर्ण व्यवस्था जातिगत छुआछूत और ऊंच नीच का ही नतीजा था कि वहाँ पिछड़े वर्ग के हिंदुओं को कमर से ऊपर किसी भी वस्त्र धारण पर प्रतिबंध था। जैसे हमारे मौजूदा प्रधानमंत्री कहते हैं कि कपड़ों से पहचानो, वैसे ही त्रावणकोर में किसी के कपड़े या पहनावे से आप उसकी जाति और वर्ण का अंदाजा लगा सकते थे, आसानी से उसे पहचान सकते थे कि हाँ वो किस जाति या वर्ण का होगा। ऐसा धार्मिक विधान और धार्मिक शासन वहाँ लागू था, जिससे कि ब्राह्मण ऊंची जातियाँ कपड़े और पहनावे से किसी व्यक्ति को पहचान कर उसकी जाति और वर्ण का पता लगा सकें और उन्हें छुआछूत का पालन करने का उचित निर्देश और दंड निर्धारित कर सकें। और यही नहीं, पिछड़े वर्ग के हिंदुओं के कमर से ऊपर वस्त्र धारण न करने को ही ब्राह्मण ऊंची जातियों का सम्मान समझा जाता था। अगर वो वस्त्र धारण कर लें कमर से ऊपर तो उसे ब्राह्मण ऊंची जातियों का अपमान समझा जाता था। और ये दंड विधान और प्रतिबंध ब्राह्मणों को छोड़कर गैर ब्राह्मण समाज के हर जाति, हर वर्ग, हर स्तर पर लागू था। और यही ब्राह्मण ऊंची जातियों के प्रति सम्मान दिखाने का, उनका अभिवादन करने का तरीका था। जैसा कि ब्राह्मण ग्रंथ आप स्तंभ धर्म सूत्र में ये विधान है कि ब्राह्मण जब किसी को सैल्यूट करे तो अपने कान तक अपने दाहिने हाथ को ले जाए। ब्राह्मण सिर्फ़ ब्राह्मण को ही सैल्यूट कर सकता है और किसी और गैर ब्राह्मण को नहीं। ऐसे ही क्षत्रिय जब किसी को सैल्यूट करे तो अपने दाहिने हाथ को अपने छाती तक ले जाए और क्षत्रिय सिर्फ़ ब्राह्मण और क्षत्रिय को ही सैल्यूट कर सकता है, किसी वैश्य या शूद्र को नहीं। ऐसे ही वैश्य जब किसी को सैल्यूट करे, खासकर ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य को, शूद्र को तो सैल्यूट कर नहीं सकता तो अपने वो दाहिने हाथ को अपने कमर तक ले जाएगा। आज शूद्र जिसका काम सबको सैल्यूट करना है, वो अपने दोनों हाथ से सैल्यूट करेगा, जबकि द्विज जातियाँ सिर्फ़ अपने एक हाथ से, अपने दाहिने हाथ से सैल्यूट करेंगी, मगर शूद्र अपने दोनों हाथ से सैल्यूट करेगा और वो भी अपने दोनों हाथों को अपने पैरों तक ले जाकर सैल्यूट करेगा। ये ऊंच नीच भेदभाव, छुआछूत, समर्थक मंत्र और श्लोक ब्राह्मण धर्म ग्रंथों में भरे पड़े हैं। यहाँ तक कि राजा की मौजूदगी में भी, चाहे वो क्षत्रिय राजा हो चाहे शूद्र राजा हो, खासकर क्षत्रिय राजा की मौजूदगी में भी सबसे पहले ब्राह्मण को सैल्यूट किया जाएगा, उसके बाद राजा को सैल्यूट किया जाएगा। ऐसा ब्राह्मण तंत्र और ब्राह्मण धर्म विधान लागू हुआ था और आज भी लागू करने की कोशिश की जा रही है। और ऐसे ही त्रावणकोर में ब्राह्मण ऊँची जातियों को सम्मान देने का ये तरीका था कि आप पिछड़े वर्ग के हिंदू हैं तो आपको अपनी कमर से ऊपर वस्त्र या कोई आभूषण धारण नहीं करना होगा। अगर आप धारण करते हैं अपनी कमर से ऊपर वस्त्र या कोई आभूषण तो वो ब्राह्मण ऊँची जातियों का अपमान समझा जाएगा। और अगर त्रावणकोर सहित केरल में पिछड़े वर्ग के हिंदू अगर कमर से ऊपर कोई वस्त्र धारण कर लेते थे तो उसके लिए उन्हें टैक्स देना पड़ता था, जिसमें से एक था महिलाओं को कमर से ऊपर वस्त्र धारण करने के लिए लगता था Breast Tax, स्तन कर, जिसे वहाँ की भाषा में मूलाकरम कहा जाता था, जहाँ बाकायदा ब्राह्मण टैक्स कलेक्टर, रेवेन्यू ऑफिसर, जिसे केलविकार कहा जाता था वहाँ की भाषा में, वो आके वसूल करते थे। और टैक्स न अदा करने पर पिछड़े वर्ग के हिंदुओं को, बहुजनों को टॉर्चर किया जाता था। यहाँ तक कि इसके डॉक्यूमेंट्री एविडेंस हैं कि एक सुद्रार्थी नाम की नायर महिला, वही नायर जो अपने आप को वहाँ क्षत्रिय समझते थे, हालाँकि उनके साथ बर्ताव शूद्र का किया जाता था, और वो ब्राह्मणवाद के बहुत बड़े रक्षक भी थे। सोचते थे कि हम ब्राह्मण की रक्षा करेंगे तो शूद्र से हम क्षत्रिय घोषित हो जाएँगे और बाकियों का शोषण करने का हमें लाइसेंस मिल जाएगा। सुद्रार्थी नाम की नायर महिला को टैक्स कलेक्टर ने इतना टॉर्चर किया कि वो मर गई। और जब मर गई तो उसके गहने उसके शरीर से नोच के ले गए और उसे मरता वहाँ छोड़ गए। त्रावणकोर में ऐसे ही 120 से ज़्यादा बर्बर, क्रूर, अन्यायी कर टैक्स लगते थे और टैक्स देने के बावजूद bahujan पिछड़े वर्ग के हिंदुओं को और उनकी महिलाओं को ब्राह्मण और ऊँची जातियों के सामने कमर से ऊपर वस्त्र धारण करने की मनाही थी। यही ब्राह्मण ऊँची जातियों के प्रति सम्मान व्यक्त करने का तरीका था। चातुर्वर्ण व्यवस्था और वर्णाश्रम धर्म के अनुसार जैसे जातीय क्रम के अनुसार छुआछूत का स्तर निर्धारित था, छुआछूत की दूरी निर्धारित थी, उसी प्रकार कपड़े और पहनावे का स्तर जातियों के स्तर के अनुसार निर्धारित थे। ब्राह्मण जात की महिलाएं कमर से ऊपर एक हल्का वस्त्र पहनेंगी एक कंधे पर, उससे नीची जात की महिलाएं खासकर क्षत्रिय और नायर जात की महिलाएं कमर से ऊपर उससे भी हल्का एक कंधे पर कपड़ा डालेंगी, वो भी हल्का दुपट्टा होता था। और उससे नीचे की ओबीसी, एससी, एसटी आदि bahujan वर्ग की महिलाओं को कमर से ऊपर कोई भी वस्त्र धारण करने का अधिकार नहीं था। यहाँ तक कि 1819 में त्रावणकोर की रानी ने ये अधिघोषणा कर रखी थी कि कोई भी हिंदू पुरुष या महिला अपने से ऊंची जात के पुरुष या महिला के कपड़े या पहनावे का नकल नहीं करेगा, जिससे कि चातुर्वर्ण व्यवस्था को नुकसान न हो। जब जातियों का अंतर ही नहीं रहेगा तो ये फिर व्यवस्था धराशायी हो जाएंगी, ब्राह्मण तंत्र धराशायी हो जाएगा। इसलिए जाति अंतर कपड़े और पहनावे के अंतर से ही निर्धारित किया गया कि कैसे भी जाति अंतर दिखे। वैसे तो ब्राह्मण और तत्सम ऊंची जातियों की महिलाओं को कमर से ऊपर कुछ एक कंधे पर वस्त्र धारण करने का अधिकार था, हल्का पतला दुपट्टा ही सही, लेकिन पिछड़े वर्ग के हिंदुओं को कमर से ऊपर कोई वस्त्र धारण करने का अधिकार नहीं था। लेकिन ऊंची जात की महिलाओं में भी, जैसे क्षत्रिय महिला को ब्राह्मण पुरुष के सामने अपने कमर से ऊपर के वस्त्र को उतार देना होता था, ये अपनी ऊंची जाति के प्रति सम्मान व्यक्त करने का तरीका था। ऐसे ही उससे निचली जाति को, हालांकि वहाँ वैसे तो था नहीं, तो जो अपर कास्ट shudra होते थे जैसे नायर, उनकी महिलाओं को ऐसे ही ब्राह्मण और क्षत्रिय पुरुषों के सामने अपनी कमर से ऊपर के वस्त्र को उतार देना होता था, उनके प्रति अभिवादन और सम्मान व्यक्त करने के लिए। ऐसे ही लोअर कास्ट हिंदुओं को नंबूदरी ब्राह्मण, नायर और अपर कास्ट आदि पुरुषों के प्रति सम्मान व्यक्त करने के लिए कमर से ऊपर के वस्त्र को उतार देना होता था। यहाँ तक कि ब्राह्मण ऊंची जातियों और नायर की महिलाओं को भी मंदिर में ब्राह्मण पुरोहितों के सामने अपने कमर के ऊपर के वस्त्र को उतार देना होता था, ब्राह्मण पुरोहित के प्रति अपने सम्मान व्यक्त करने के लिए। सिर्फ ब्राह्मण महिलाएं ही बचती थी जो सिर्फ अपने से श्रेष्ठ ब्राह्मण पुरुष के सामने अपने कमर के ऊपर के वस्त्र को उतार देती थी ब्राह्मण पुरुष के प्रति अपने सम्मान व्यक्त करने के लिए। बाकी वो अपने से नीचे के जात या वर्ण के पुरुषों के सामने उन्हें अपने कमर के ऊपर के वस्त्र उतारने की जरूरत नहीं होती थी। ऐसे ही जब राजा का काफिला चलता था तो भी अपनी बालकनी से या रास्ते में हिंदू महिलाओं और पुरुषों को कमर से ऊपर के अपने वस्त्र उतार देने होते थे और उनके प्रति झुककर सम्मान देना होता था, सिर्फ ब्राह्मण महिलाओं और ब्राह्मण पुरुषों को छोड़कर। कई बार तो गए ब्राह्मण ऊंची जातियों की महिलाओं को भी टैक्स कलेक्टर, जो कि ज़्यादातर ब्राह्मण होते थे, उन्हें टॉर्चर करते थे टैक्स वसूल करने के लिए, और टैक्स न देने पर तो और टॉर्चर करते थे। यहाँ तक कि त्रावणकोर की एक रानी थी अतिंगल नाम की, वो तो इतना क्रूर थी इस व्यवस्था को, कानून को लागू करने के लिए, Breast Tax का जो ये नियम था कि यूरोपीय सेंटर में रहने वाली एक हिंदू महिला जो यूरोपीय सेंटर में उस समय के मिशनरी सेंटर में वो रहते थे, तो वहाँ उनको ऐसा कोई प्रतिबंध था नहीं कि हाँ, कमर से ऊपर वस्त्र नहीं धारण करना है। तो जब वो रानी के सामने कमर से ऊपर वस्त्र धारण करके उपस्थित हुई तो रानी अतिंगल ने उसके दोनों छाती ही कटवा दी। एक औरत होकर एक औरत जात का सम्मान नहीं कर सकती थी, ऐसा लोगों की मानसिकता बनी हुई थी। यहाँ तक कि कई समाज सुधारक और राष्ट्रीय नेता जैसे सी केशवन जैसे लोग, उन्होंने अपने ऑटोबायोग्राफिकल अकाउंट में एक केस नोट किया कि एक लड़की अपनी आपबीती बताते हुए कहती है कि दिन में तो हम कमर से ऊपर वस्त्र धारण कर नहीं सकते थे, मगर रात में हम चोरी से ब्लाउज की तरह का कपड़ा तैयार करते थे, पहनते थे। ये देखते थे कि हाँ हमारी माँ, दादी या कोई पुरुष हमें देख न ले, वरना समस्या हो जाएगी। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि महिलाओं में कमर के ऊपर वस्त्र धारण करने का कितना इच्छा थी, फिर भी धर्म और शासन ने उनकी इन इच्छाओं को दबा के रखा हुआ था। यहाँ तक कि डॉक्यूमेंट्री एविडेंस इसके भी हैं कि ये ब्राह्मणवादी संक्रमण परिवारों में भी व्याप्त हो गया था। भतीजी को अपने अंकल, चाचा मामा के सामने सम्मान व्यक्त करने के लिए कमर से ऊपर के वस्त्र को उतार देना होता था। इतना घिनौना मानसिकता लोगों की बन चुकी थी। जातिगत बीमारी पारिवारिक बीमारी में तब्दील हो चुकी थी और इसके प्रति कई बार हिंदू महिलाओं और पुरुषों ने इस ब्राह्मणवादी धर्म विधानों के खिलाफ विद्रोह भी किया। जैसे कि 1822 में ओबीसी वर्ग में आने वाली सनार जातियों की महिलाओं ने और पुरुषों ने इस प्रथा और ऐसे कर प्रणाली, टैक्स सिस्टम के खिलाफ विद्रोह किया, जिसे ब्राह्मणवादी शासन प्रशासन ने बहुत ही बेदर्दी से, बेरहमी से कुचल डाला। यहाँ तक कि महिलाओं के साथ सेक्सुअल मोलेस्टेशंस, रॉबरीज और लूटिंग की घटनाएं हुई। चानार या सानार जातियों की तरह दूसरी ओबीसी जातियों ने और दलित bahujan जातियों ने भी जब कई बार विद्रोह किया तो उस समय के British resident of Travancore colonel John Munro ने ये आदेश दिया कि जो हिंदू महिलाएं क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट हो चुकी हैं उन्हें कुप्पयम नामक एक जैकेट धारण करने का अधिकार रहेगा। तो इससे भी कई हिंदू जातियां, खासकर दलित bahujan ओबीसी जातियां क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट हुई ताकि उन्हें कमर से ऊपर वस्त्र धारण का अधिकार रहे। तो अब इससे भी धर्मांतरण ना हो तो क्या हो? जब हिंदुओं को ब्राह्मणवादी व्यवस्था, चातुर्वर्ण व्यवस्था, वर्णाश्रम धर्म के नाम पर इतना प्रताड़ित किया जाएगा तो हिंदू कन्वर्ट नहीं करेगा तो क्या करेगा? इसीलिए स्वामी विवेकानंद जी कहते थे कि शूद्रों ने अपनी इच्छा से कन्वर्जन नहीं किया, नहीं जोर जबरदस्ती से किया। ब्राह्मण धर्म ग्रंथों, ब्राह्मण तंत्र और ब्राह्मणवाद द्वारा प्रताड़ित होने के कारण वे क्रिश्चियनिटी और इस्लाम में कन्वर्ट हुए।
लेकिन जब British resident colonel John Munro ने आदेश दे दिया कि कन्वर्ट महिलाएं जैकेट धारण कर सकती हैं, तो इस पे भी राजा के काउंसिल के सदस्य, जिन्हें पिंडकार्स कहा जाता था, उन्होंने इसका ऑब्जेक्शन लिया कि इससे जातियां भ्रष्ट हो जाएंगी, धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। नंबूदरी ब्राह्मण के संगठनों ने इसे धर्म विरोधी करार दिया। British resident colonel John Munro के आदेश के विरोध में राजा के काउंसिल के मेंबर पिंडकास के विरोध के बाद 3 फरवरी अठारह सौ उनतीस में त्रावणकोर की सरकार ने एक राजकीय अध्यादेश जारी किया, जिसमें यह कहा गया था कि सानार आदि पिछड़े वर्ग की हिंदू महिलाएं कमर से ऊपर वस्त्र धारण करने की जिद न करें, ये धर्म परंपराओं और मान्यताओं के खिलाफ है और भविष्य में कमर से ऊपर कपड़े पहनने से बचेंगी और अपने धर्म, परंपरा, मान्यताओं और जाति धर्म का पालन करेंगी। लेकिन bahujan पिछड़े वर्ग की हिंदू महिलाओं और पुरुषों का संघर्ष जारी रहा, क्योंकि उस समय के गैर ब्राह्मण हिंदू महिलाएं या पुरुष गुलाम या दास थे। खासकर bahujan पिछड़े वर्ग ओबीसी, एससी, एसटी और अपर कास्ट shudra जो जनरल कैटेगरी में आते हैं, उनको वो दास या गुलाम समझते थे और उनके आदेशों का अवहेलना करने पर उन्हें बीच सड़क पर पीटा जाता था। अगर वो कमर से ऊपर वस्त्र धारण करें तो बीच बाजार में, बीच सड़क पर उनके कपड़े फाड़ दिए थे, उन्हें नंगा किया जाता था। यहाँ तक कि छूने के डर से, छुआछूत के डर से उनके कपड़े फाड़ने के लिए लाठियों में चाकू का इस्तेमाल किया जाता था। दूर से ही लाठियों में लगे चाकू से हिंदू महिलाओं के कपड़े फाड़ दिए जाते थे, उनको निम्न स्तर का, निम्न जाति की हैसियत में रखने के लिए, उन्हें ये दिखाने के लिए तुम निम्न जाति के हो, इसलिए तुम्हारी औकात उसी की है। ब्राह्मण स्वामी हिंदू महिलाओं को कहीं भी ट्रांसपोर्ट कर सकते थे, अपने दोस्तों को गिफ्ट के रूप में, उपहार के रूप में हिंदू महिलाओं को ब्राह्मण स्वामी ट्रांसपोर्ट करते थे। मंदिरों में सेविका के रूप में, देवदासी के रूप में हिंदू महिलाओं को जबरदस्ती भेजा जाता था, धर्म के नाम पे भेजा जाता था, देवी देवताओं का डर दिखा के भेजा जाता था, पाप पुण्य का डर दिखा के भेजा जाता था। यहाँ तक कि त्रावणकोर में ऐसा धार्मिक नियम था कि ब्राह्मण स्वामी किसी भी हिंदू महिला या पुरुष को उसका आदेश न मानने पर, उसकी आज्ञा न मानने पर मौत की घाट उतार सकता था या बेच सकता था। जैसा कि मनुस्मृति में कहा गया है कि ब्राह्मण जब चाहे किसी भी द्विज जाति को, क्षत्रिय वैश्य को जब चाहे बेच सकता है, जब चाहे गुलाम बना सकता है। और shudra की बात तो shudra कभी भी बेचे जाने के बाद भी वो ब्राह्मण की गुलामी से आज़ाद नहीं हो सकता। उसका जन्म ही ब्राह्मण की गुलामी दासता करने के लिए हुआ है। जब तक वो ब्राह्मण की गुलामी नहीं करेगा तब तक उसका खुद का अस्तित्व नहीं रहेगा। ऐसे ही नारद स्मृति में कहा गया है कि ब्राह्मण सिर्फ ब्राह्मण का गुलाम हो सकता है, मगर ब्राह्मण का सभी वर्ण, सभी जातियां गुलाम हो सकती हैं। ऐसे ही क्षत्रिय सिर्फ ब्राह्मण या क्षत्रिय गुलाम हो सकता है, वैश्य ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य का गुलाम हो सकता है, मगर shudra सभी वर्णों का गुलाम है। shudra की गुलामी ही उसके अस्तित्व को प्रमाणित करती है। shudra का अस्तित्व ही ब्राह्मणों और द्विज जातियों की गुलामी पर निर्भर करता है। shudra को उसकी गुलामी से आज़ाद कराना मतलब उसको उसके अस्तित्व से मुक्त कराना। त्रावणकोर में रोज सुबह हिंदू महिलाओं को अपने बर्तन लेकर ब्राह्मण ऊंची जातियों के बस्तियों में उनके घरों पर जाना होता था ताकि उन्हें भोजन और काम मिल सके। और अगर कोई महिला रोज सुबह काम पे नहीं आती थी तो उसको पेड़ों से बांधकर बुरी तरह से पीटा जाता था। यहाँ तक कि अगर कोई भूखा हिंदू पुरुष या महिला किसी ब्राह्मण ऊंची जात के खेत में से कोई गन्ना तोड़ लेता था तो उसके लिए उसके दांत उखाड़ दिए जाते थे। ऐसे ही एक घटना साउथ त्रावणकोर के साउथ डिस्ट्रिक्ट ताचाकुडी की है, जो ब्राह्मणवादी अत्याचार का ट्रू पिक्चर प्रदर्शित करता है। वहाँ एक मदाथी नाम की हिंदू महिला को जब ब्राह्मण जमींदार का खेत जोता जा रहा था तो खेत में काम करने के लिए बुलाया गया, तो वहाँ मदाथी नाम की एक हिंदू महिला जो कि गर्भवती थी और वो अपने गर्भ के अंतिम चरण में थी, जिससे वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर, बीमार और भूखी थी, जिसके वजह से वो खेत पे नहीं आ पाई। तो ब्राह्मण जमींदार ने उस गर्भवती महिला को भैंसे के साथ जुए में हल जोतने के लिए बांध दिया। हरवाहा उसको तब तक मारता रहा जब तक कि वो भैंसे के साथ जुए में ही दम तोड़ दी। केरल में खासकर त्रावणकोर में shudra जनेऊविहीन मानव जातियों खासकर हिंदुओं का जीना दूभर था। वहाँ शूद्रों को अपनी महिलाओं को ब्राह्मण की इच्छा अनुसार अर्पित समर्पित कर देना होता था। जैसा कि ब्राह्मण धर्म ग्रंथ स्मृति स्मृति में लिखा हुआ है कि जो shudra अपने प्राण, धन और अपनी स्त्री को ब्राह्मण की इच्छा के अनुसार अर्पण कर दे, समर्पित कर दे, उस shudra का भोजन खाने लायक है। वो तब सछूत shudra कहा जाएगा, अछूत shudra के जगह वह सछूत shudra में धर्मांतरित हो जाएगा। तो ब्राह्मण धर्म ग्रंथों, विष्णु स्मृति और मनुस्मृति की इन्हीं मंत्रों और श्लोकों का फायदा उठाकर ब्राह्मण किसी भी गैर ब्राह्मण के घर में जाकर उनकी औरतों को अपनी हवस, अपनी इच्छा का शिकार बना लेते थे और इसे संबंधम कहा जाता था। इसे धार्मिक मान्यता भी थी। यहाँ तक कि बाबा साहेब अंबेडकर अपने राइटिंग और स्पीचेस में बताते हैं, जिसे महाराष्ट्र सरकार और भारत सरकार ने पब्लिश किया है, कि राजा भी अपनी नई बीवी को पहले ब्राह्मण को समर्पित करता था, पहली रात उसको देता था, उसके बाद फिर वो अपने पास लाता था, जिसे उत्तर भारत में हौली प्रथा कहा जाता था और जिसे ब्राह्मण धर्म ग्रंथों में गर्भाधान संस्कार कहा गया है, उसी को केरल में त्रावणकोर में संबंधम कहा जाता था और संबंधकार ब्राह्मण होता था। ब्राह्मण किसी भी गैर ब्राह्मण जात के घर में घुस जाता था और पहले वो महिलाओं के कक्ष में जाता था। अगर वहाँ कोई उसको महिला पसंद आई तो वो वहाँ रुकता था और उस महिला को अपने साथ सोने के लिए धार्मिक रूप से मजबूर करता था और उसके साथ संबंध बनाता था। इसी को संबंधम कहा जाता था, जिसे वहाँ धार्मिक मान्यता थी कि किसी भी ब्राह्मण को कोई भी हिंदू अपनी महिला देने से मना नहीं कर सकता। अगर वो मना करता है तो वो दंड का भागीदारी होगा। आज इसको बाबा साहेब अंबेडकर ने भी नोट किया। ब्राह्मण धर्म ग्रंथों का इतना घिनौना व्याख्या किया गया, उसके दंड विधान के आधार पर ब्राह्मण इसका गलत इस्तेमाल करते रहे। इसमें गलत मंत्र भी दिए हुए हैं, गलत श्लोक भी दिए हुए हैं, गलत विधान भी दिए हुए हैं शूद्रों के खिलाफ। जो हिंदू अपने आप को क्षत्रिय वैश्य के रूप में धर्मांतरित नहीं कर सका वो शूद्र रह गया, तो शूद्र के ऊपर शूद्र के दंड विधान लागू हो गए, जो जनेऊ धारण नहीं करती। क्षत्रिय या वैश्य जनेऊधारी होते हैं, इसलिए वो थोड़े कम प्रतिबंध और कम शोषण का शिकार बनते हैं। और इसके लिए बाकायदा हर हिंदू घर में संबंधम के लिए एक गेस्ट रूम बुक रहता था कि हाँ कोई ब्राह्मण आएगा तो उसको हम अपनी औरत अर्पित करेंगे तो इससे हमें ब्लेसिंग मिलेगा, हमें गॉड ब्लेसिंग मिलेगा। जैसा कि मनुस्मृति में मनु ने ब्राह्मण को भूदेव घोषित किया है, मतलब लॉर्ड ऑफ लैंड। और मनुस्मृति और दूसरे ब्राह्मण ग्रंथों में भी कहा गया है कि इस धरती पर जो कुछ भी है वो सब ब्राह्मण का है, और जो लोग, जो गैर ब्राह्मण इसका उपभोग कर रहे हैं वो ब्राह्मण के आशीर्वाद से उपभोग कर रहे हैं। इसलिए हर चीज़ पे पहले ब्राह्मण का अधिकार है, उसके बाद ही दूसरे उसका भोग करें। पहले ब्राह्मण को भोग करने दें, उसके बाद ही किसी दूसरे को भोग करना है। इसलिए जब भी कोई राजा भी अपनी पत्नी लाता था या कैलिकट का जमुरिन या समोरिन भी कोई अपनी नई नई विवाह करके पत्नी लाता था तो पहले ब्राह्मण को अर्पित करता था। फिर ब्राह्मण फर्स्ट नाइट को राइट टू फर्स्ट नाइट का जो अधिकार था, पहली रात का अधिकार वो ब्राह्मण के पास होता था। अगर उसे पसंद आया ब्राह्मण को तो वो एक रात या तीन रात उसको रखता था, संभोग करता था। उसके बाद फिर चौथे दिन उसको वापस करता था, जिसे उत्तर भारत में में चौथ के रूप में जाना जाता है। चौथा दिन चौथ के रूप में माना जाता है। यही बाबा साहेब अंबेडकर ने भी नोट किया। संबंधम ये एक धार्मिक प्रथा थी और संबंधकार हमेशा ब्राह्मण होता था। इस प्रकार ब्राह्मणों ने खूब संबंधम के नाम पर हिंदू महिलाओं का धार्मिक शोषण किया और हिंदू पुरुषों को गुलाम बनाकर उन्हें अपनी महिलाओं के शोषण को धार्मिक मान्यता दिलवाई। और जब कोई परिवार या पुरुष अपनी महिला को ब्राह्मण को अर्पित करता था तो वो अपने परिवार पर, अपने पर देवी देवताओं का आशीर्वाद समझता था। ये घिनौना बलात्कार नहीं बल्कि संस्कार समझता था। जो परिवार अपनी स्त्री अपनी महिला को ब्राह्मण को समर्पित करता था, जो राजा अपनी विवाहित पत्नी को सील भंग करने के लिए या महिला का पहली भोग कराने के लिए ब्राह्मण को अर्पित करता था। उसके बाद तो फिर वो जाके अपना उसके साथ रहने लगता था, सहवास करता था। इसको ब्राह्मण राइट टू फ़र्स्ट फ्रूट कहते थे, जिसे यूरोप में राइट टू फ़र्स्ट नाइट कहा जाता है। पहली रात बिताने का विशेषाधिकार। विवाह के बाद नई नवेली वधु के साथ पहला फल प्राप्त करने का अधिकार ब्राह्मण का होता था, जिसे संबंधम के ज़रिए संबंधकार के रूप में ब्राह्मण भोगता था। इस प्रकार त्रावणकोर में होने वाले बच्चे की माता को तो पता रहता है, मगर पिता का कोई पता नहीं रहता था। माना कौन संबंधम करके चला गया, किसका बच्चा है। इसीलिए त्रावणकोर और मालाबार में ब्राह्मण इतिहासकार कहते हैं कि वहाँ मातृ सत्ता रही है, इसी ब्राह्मणवादी मातृ सत्ता रही है। अब तक तो आप ब्राह्मणवादी पितृसत्ता का उदाहरण बहुत देखे हैं, जिसे ब्राह्मणिकल पैट्रियार्की कहते हैं। आप ये मालाबार में त्रावणकोर में ब्राह्मणवादी मातृसत्ता का भी उदाहरण देख सकते हैं, जिसे ब्राह्मणिकल मैट्रियार्की कहा जा सकता है। और ये खासकर बैकवर्ड क्लासेस के महिलाओं के साथ पुरुषों के साथ होता था। अपर कास्ट महिलाओं, अपर कास्ट शूद्रों के साथ भी होता था। जितनी भी गैर ब्राह्मण होता सबके साथ होता था। आइए ब्राह्मण करते थे, ब्राह्मण ही संबंधकार हो सकता था। जैसे ब्राह्मण धर्म ग्रंथों में लिखा है कि ब्राह्मण ही देवर हो सकता है। अगर ब्राह्मण नहीं मिला तब कोई पति का भाई होगा देवर, पति कोई भाई नहीं है तो देवर जो है कोई नजदीकी रिश्तेदार होगा, मगर पहला हक देवर होने का ब्राह्मण का है। यही ब्राह्मण धर्म ग्रंथों में है। ब्राह्मण धर्म ग्रंथों की रचना ही ब्राह्मणों द्वारा शोषण, प्रताड़ना और अत्याचार करने के लिए किया गया है। और वही ब्राह्मण धर्म ग्रंथों को हिंदू धर्म ग्रंथ बोल के, सनातन धर्म ग्रंथ बोल के हिंदू राष्ट्र के नाम पर थोपने की कोशिश की जा रही है ब्राह्मणवादियों द्वारा। हर ब्राह्मणवादी अपने आप को हिंदू राष्ट्रवादी कहता है, हिंदुओं का शोषण करने के लिए, अपने ब्राह्मण धर्म ग्रंथों को थोपने के लिए। और जब ब्राह्मणों को ये इतना विशेष अधिकार था तो ब्राह्मणों के अधीन जो राजा होते थे, जिन्हें क्षत्रिय कहा जाता था, जो ब्राह्मणों के अधीन नहीं होते थे वो शूद्र राजा कहलाते थे, जो ब्राह्मणों के अधीन राजा होते थे उन्हें क्षत्रिय राजा कहा जाता है। तो क्षत्रिय राजा भी फिर उसी ब्राह्मण की अधीनता के अनुसार ब्राह्मण से प्राप्त विशेष अधिकार का उपभोग करते थे। ऐसा ही एक भयानक घटना त्रावणकोर में ही एक ओबीसी नादर लड़की के साथ हुआ, जो कि बेहद खूबसूरत थी। तो राजा ने उसे अपने काफिले से देख लिया। फिर उसके बाद उस ओबीसी नादर लड़की के पिता को राजा के नायर बॉडीगार्ड ने आके कहा कि आज रात राजा के यहाँ अपनी लड़की को भेज देना। तो उस खूबसूरत ओबीसी नादर लड़की के पिता ने अपनी ही बेटी को काट डाला, कुएँ में फेंक दिया और खुद भी कुएँ में कूद के मर गया। ये है उस समय का हिंदू राष्ट्र, जिस हिंदू राष्ट्र की बात कर रहे हैं, जिन ब्राह्मण धर्म ग्रंथों के आधार पर ये नया हिंदू राष्ट्र लाना चाहते हैं। इस समय के भारतीय संविधान के अनुसार चलने वाले भारतीय राष्ट्र के खिलाफ, भारतीय गणराज्य के खिलाफ, वो उसका ये एक नमूना है, एक सैंपल है। ऐसा हिंदू राष्ट्र भी बनाना चाहते हैं जिसमें सारा का सारा विशेष अधिकार ब्राह्मण के पास होगा और ब्राह्मण जैसा चाहे वैसे, कभी हिंदू का तो कभी मुस्लिम का, तो कभी सिख का, कभी ईसाई का, सभी भारतीयों का शोषण कर सके। समाजवाद की जगह ब्राह्मणवाद स्थापित होगा, लोकतंत्र की जगह ब्राह्मण तंत्र स्थापित होगा, भारतीय संविधान की जगह ब्राह्मण धर्म ग्रंथ लागू होंगे, नागरिक अधिकारी की जगह ब्राह्मण विशेषाधिकार लागू होंगे। 1814 में British resident colonel John Munro द्वारा क्रिश्चियन कन्वर्ट ओबीसी महिलाओं को और दूसरी हिंदू महिलाओं को कमर से ऊपर कुप्पियम नामक जैकेट धारण करने का आदेश देने के बाद जब राजा के काउंसिल के मेंबर पिंडकार विरोध किए तो उसी के कुछ सालों बाद संघर्ष तो हमेशा चलता रहा, मगर ज़्यादा रियल ट्रबल 1828 में शुरू हुआ, जब बाकी बैकवर्ड क्लासेस ने सानार, चन्नार और नादर ओबीसी जातियों की तरह विद्रोह करना शुरू किया अपने अपनी महिलाओं के कमर से ऊपर वस्त्र धारण करने के मानवाधिकार के लिए, जिसके लिए उन्हें सब बात में जहां मिलते थे पकड़कर पीटा जाता था, उन्हें या उनकी महिलाओं को सड़कों पर बीच बाजार में नंगा किया जाता था, ताकि उनको उनकी जात के अनुसार उनकी औकात दिखाई जा सके, उनकी जात और उनकी औकात को चिन्हित किया जा सके। उनके मिशनरियों के द्वारा चलाए जाने वाले स्कूलों को कहा जाता था, खुद तो पढ़ने नहीं जाते थे, गुरुकुल उनके, स्कूल उनके। जब पिछड़े वर्ग के हिंदू मिशनरी स्कूलों में जाते थे तो वहाँ भी उन्हें रोका जाता था पढ़ने से, उनकी किताबें गलियों में फाड़ के फेंका जाता था, नालों में फेंक दिया जाता था, उन्हें और उनकी महिलाओं को बीच बाजार में मारा पीटा जाता था, उनके कपड़े उतारे जाते थे, छुआछूत से बचने के लिए अपनी लाठियों में चाकू बांधकर उनके कपड़े फाड़े जाते थे, उन्हें लाठियों से पीटा जाता था। सोचिए कि त्रावणकोर में जब ब्राह्मण धर्म ग्रंथों के आधार पर हिंदू राष्ट्र बना तो हिंदू महिलाओं और पुरुषों पर कितने अत्याचार हुए। जब यही उससे पहले बुद्धिज्म को फॉलो करते थे तब कितने शांतिपूर्ण रूप से रहते थे, मगर जब brahmanism आ गया तो कितने अत्याचार उन पे होने लगे, तो फिर अवर्ण शूद्र के रूप में उन पे जुल्म किए गए। उन पे तो वैसे भी 120 से ज़्यादा शोषणकारी क्रूर कर लगाए गए, टैक्स लगाए गए, जिसमें से हिंदू पुरुषों को कमर से ऊपर वस्त्र पहनने के लिए तलक्करम नामक टैक्स लगाया जाता था, तो हिंदू महिलाओं को कमर से ऊपर वस्त्र धारण करने के लिए मूलाक्रम नामक Breast Tax स्तन कर लगाया जाता था। और इसमें तो जो अपने आप को क्षत्रिय समझते थे, अपर कास्ट शूद्र नायर, वो ज़्यादा इन लोअर कास्ट बैकवर्ड कास्ट हिंदुओं के महिलाओं और पुरुषों के कमर से ऊपर वस्त्र धारण करने का विरोध करते थे, जबकि उन्हें खुद नहीं अधिकार था। बस वो ये सोचते थे कि हाँ, हमें कुछ तो अधिकार है, इनको वो भी नहीं मिले, ये हमसे भी नीचे रहे। गुलाम बनना है तो बस कोई अपर कास्ट गुलाम रहे, कोई लोअर कास्ट गुलाम रहे, कोई लोवेस्ट कास्ट गुलाम रहे, गुलाम रहना है, आज़ाद नहीं होना है, बराबर नहीं होना है। जो बुद्धिज्म सिखाता था स्वतंत्रता, बंधुता और एकता, वो नहीं लेके चलना है। और जो ये बैकवर्ड क्लासेस bahujan हिंदू पुरुषों और महिलाओं को कमर से ऊपर वस्त्र धारण करने का अधिकार नहीं था। ये जाके 24 नवंबर अठारह सौ अड़सठ को त्रावणकोर के दीवान टी माधवा राव द्वारा एक राजकीय आदेश लागू कर खत्म किया गया, वो भी ब्रिटिश शासन के प्रेशर में, वो भी कुछ रेस्ट्रिक्शंस के साथ कि तभी भी जातीय ऊंच नीच बनी रहे, जातीय वर्ण व्यवस्था, चतुर्वर्ण व्यवस्था बना रहे। उसे नकार नहीं सकते कि हाँ ये ऊंच नीच गलत है, चाहे वो चातुर्वर्ण के नाम पे हो, चाहे वर्ण व्यवस्था के नाम पे हो, चाहे ब्राह्मण तंत्र के नाम पे हो, चाहे ब्राह्मण धर्म ग्रंथों के नाम पर हो। नकारने में क्या है? सोचिए, संघर्ष bahujan हिंदू महिलाओं का, लेकिन फायदा अपर कास्ट महिलाओं को भी हुआ, खासकर गैर ब्राह्मण अपर कास्ट महिलाओं को भी फायदा हुआ। वही महिलाएं जो जब बैकवर्ड क्लास की महिलाएं अपने प्री वस्त्र धारण करने के अधिकार के लिए संघर्ष कर रही थी, तो यही अपर कास्ट महिलाएं विरोध करती थी। कमर से ऊपर वस्त्र धारण का अधिकार उन्हें मिला, तो उसी के साथ साथ अपर कास्ट महिलाओं को भी कमर से ऊपर वस्त्र धारण का अधिकार मिला। इसीलिए जब महिला आरक्षण लागू हो तो bahujan ओबीसी एससी एसटी की महिलाओं के लिए भी आरक्षण में आरक्षण लागू हो, ताकि महिला आरक्षण का पूरा पूरा फायदा अपर कास्ट खासकर ब्राह्मण महिलाएं न उठा ले जाएं। जैसा कि ईडब्ल्यूएस आरक्षण में हम देखते हैं कि ईडब्ल्यूएस आरक्षण का पूरा का पूरा फायदा ब्राह्मण कास्ट उठा ले जाते हैं। ब्राह्मणवाद और ब्राह्मण धर्म ग्रंथों के महिलाओं के खिलाफ, दंड विधानों के खिलाफ, उनके मंत्रों श्लोकों के खिलाफ, इसलिए स्वामी विवेकानंद जी भी कहते थे कि, कि दुनिया का कभी भी कल्याण नहीं हो सकता जब तक कि महिलाओं का कल्याण न हो। कभी भी कोई पक्षी एक पंख से उड़ नहीं सकता। लेकिन ब्राह्मण धर्म ग्रंथों ने भारत में दो महान बुराइयां, वैसे तो कई महान बुराइयां ब्राह्मण धर्म ग्रंथों ने भारत में फैलाई हैं, मगर दो महान बुराइयां सबसे ज्यादा फैलाई हैं स्वामी विवेकानंद जी की नज़र में, वो है महिलाओं की अस्मिता को कुचलना और दूसरा है बहुसंख्यक हिंदुओं का शोषण कर उन्हें असहाय गरीब बनाना। और इसी प्रकार बाबा साहेब अंबेडकर भी कहते थे कि मैं किसी भी समाज की प्रगति उस समाज की महिलाओं की प्रगति से मापता हूँ। केरल सहित पूरे दक्षिण भारत में व्याप्त ब्राह्मणवादी बुराइयों को कमजोर करने में जिन bahujan मूल निवासी महामानवों का नाम आता है, उसमें महामाता नांगेली, vaikunta swami, पेरियार ईवी रामास्वामी नायकर जी, श्री नारायण गुरु और महात्मा अय्यंकाली का नाम विशेष रूप से लिया जाता है। vaikunta swami जी हिंदू पुरुषों को सर ढकने के लिए कहते थे और हिंदू महिलाओं को कमर से ऊपर वस्त्र धारण करने के लिए कहते थे, इन ब्राह्मणवादी करों का विरोध करने के लिए। वो कहते थे कि मानवता के लिए एक जाति, एक धर्म, एक भाषा, एक ईश्वर और एक संसार होना चाहिए। vaikunta swami जी त्रावणकोर के राजा को सीधे नी-, नीचन कहते थे। ऐसे ही महात्मा अय्यंकाली जी bahujan बैकवर्ड हिंदुओं को जिन रास्तों पर चलने की मनाही थी उन रास्तों पर बैलगाड़ी दौड़ाकर उन ब्राह्मणवादी विधानों का विरोध करते थे जो उन सड़कों पर बैकवर्ड हिंदुओं को चलने से मना करते थे। ये ब्राह्मणों के लिए आरक्षित सड़क है, इस पर bahujan नहीं चल सकते। क्योंकि दक्षिण भारत में बैकवर्ड bahujan हिंदुओं को ब्राह्मणों के मंदिर में प्रवेश का अधिकार नहीं था, उसके साथ साथ खुद बिना परमिशन के राजा के वो मंदिर निर्माण नहीं कर सकते थे। तो नारायण गुरु जी ने खुद मंदिरों का निर्माण कराया और bahujan बैकवर्ड हिंदुओं को पूजा अर्चना के लिए उनको सौंप दिया। Periyar E V Ramaswamy Naicker ji self respect movement के द्वारा, आत्मसम्मान आंदोलन के द्वारा बैकवर्ड bahujan हिंदुओं में आत्मसम्मान की भावना डाले कि ब्राह्मणवाद की गुलामी से आज़ाद हो, अपने आप को ब्राह्मणों के बराबर समझें। जितने ब्राह्मणों को मानवाधिकार है उतना हमारे भी मानवाधिकार हैं। अगर उनके पास विशेष अधिकार हैं तो हमारे पास भी होने चाहिए, अगर हमें नहीं है तो हमें उनके विशेष अधिकारों का विरोध करना चाहिए। bahujan बैकवर्ड महिलाओं द्वारा अपने स्तन ढकने के अधिकार, bahujan बैकवर्ड हिंदुओं द्वारा अपने सर ढकने के अधिकार के लिए जो विद्रोह किया गया, इसको चन्नार विद्रोह का नाम दिया गया, जिसे वहां की भाषा में मारू मरक्कल समावन कहा जाता था। इस प्रकार bahujan बैकवर्ड पुरुष और महिलाएं, और वो भी खासकर हिंदू, ईसाई मिशनरियों के योगदान को कभी नहीं भुला सकते कि अगर ईसाई मिशनरी नहीं होते, ब्रिटिश शासन नहीं होता, तो आज तक उन्हें सर ढकने या स्तन ढकने का अधिकार नहीं होता था। तो अपर कास्ट नॉन ब्राह्मण पुरुषों और महिलाओं को भी नहीं, मगर वो तो अपने आप को इसी में उच्च समझते थे कि हम इन बैकवर्ड bahujan से उच्च हैं। और ब्राह्मणवादियों द्वारा हिंदुओं का शोषण बांटो और राज करो की ब्राह्मण नीति के तहत ही किया जाता है, ताकि इनको सिर्फ बांटो ही नहीं, ऊंच नीच में भी बांटो, ताकि एक अपने को उच्च समझे दूसरा नीच, इसी में वो खुश हो जाए। नहीं तो वरना ब्राह्मण ग्रंथ bhagwat geeta में वैश्यों, शूद्रों, स्त्रियों अर्थात लगभग अंठानवे परसेंट भारतीय उपमहाद्वीप की आबादी को, और यहाँ तक कि अंठानवे परसेंट पूरे दुनिया की आबादी को पाप योनि कहा गया है। bhagwat geeta में पाप योनि कहा गया है, अर्थात जो पाप की उपज है और जो पाप उत्पन्न करते हैं। तो कौन ब्राह्मणवादी है जो bhagwat geeta का अनुसरण करे और इन पाप योनियों का नाश न करे, पाप नाशक न बने? महान पाप नाशक बनने के लिए वो पाप योनियों का नाश नहीं करेंगे। जब bhagwat geeta ऐसे ब्राह्मण धर्म ग्रंथ ही सिखाते हैं कि ये पाप योनि है, इनका नाश नहीं करेंगे तो पाप उत्पन्न होते रहेंगे, जिसकी वजह से एकलव्य को धनुर्विद्या की शिक्षा देने से मना किया गया, shudra कह के उनको अपमानित किया गया। यहाँ तक कि युधिष्ठिर के राजसूय यज्ञ में कृष्ण को गोप, ग्वाला, shudra कह के उनको अपमानित किया गया, तब उन्हें युधिष्ठिर के राजसूय यज्ञ में क्यों अपमानित किया गया? इसीलिए हमें राष्ट्रवाद के नाम पर ब्राह्मणवाद को थोपने, राष्ट्रवादी के नाम पर ब्राह्मणवादियों के प्रपंच, हिंदू राष्ट्र स्थापित करने के नाम पर ब्राह्मण राष्ट्र, ब्राह्मण राज, ब्राह्मण शासन प्रशासन स्थापित करने के, ब्राह्मण शाही स्थापित करने के षड्यंत्र को चिन्हना होगा और उनका विरोध करना होगा। इसलिए हमें हमेशा जागरूक रहना होगा, चाहे वो हमें सोशल media के जरिए ही क्यों ना हो। और ऐसे गद्दार शूद्रों से बचना होगा जो पूरे के पूरे शूद्र समाज को, जो कि पंचानवे परसेंट शूद्र समाज है, उनको गुलाम बनाने की साजिश रच रहे हैं, ब्राह्मणवाद का गुलाम बनाने के लिए, ब्राह्मण तंत्र का गुलाम बनाने के लिए, ब्राह्मण धर्म ग्रंथों का गुलाम बनाने के लिए। जो षड्यंत्र में शामिल हैं, हमें उन्हें गद्दार साबित करना होगा। जैसा कि बाबा साहेब अंबेडकर कहते थे कि हिंदू राज को किसी भी कीमत पर रोका जाना चाहिए। हिंदू राज के नाम पर ब्राह्मण राज लागू हो जाएगा। हिंदू राज और कुछ नहीं, ब्राह्मण राज है। hindutva कुछ नहीं, ब्राह्मणत्व है। इसे रोका जाना चाहिए। अभी आपने इतिहास के एक अहम हिस्से की कुछ झांकियां ही आपने देखा। यही था त्रावणकोर का एक तथाकथित हिंदू राष्ट्र जो लगभग पूरे केरल में लागू था। एक राज्य का ब्राह्मणवादी संक्रमण दूसरे राज्य में भी ज्यादा था। क्या ब्राह्मण धर्म ग्रंथों के नाम पर हिंदू पुरुषों को सर ढकने के अधिकार से वंचित करना और हिंदू महिलाओं को स्तन ढकने के अधिकार से वंचित करना कहीं से भी धर्म था, कहीं से भी जायज था? कौन स्वाभिमानी हिंदू संबंधम के नाम पर ब्राह्मण को अपनी स्त्री अर्पित करेगा, समर्पित करेगा? कौन स्वाभिमानी हिंदू अपनी नवविवाहिता स्त्री को पहले ब्राह्मण को भोग करने के लिए समर्पित करेगा? तो उसके यहाँ स्वाभिमान कैसा? वो तो बेगैरत कहा जाएगा ना। आखिर इन ब्राह्मणवादियों को भारतीय संविधान, उसके समाजवाद, भारतीय गणतंत्र से इसमें दिक्कत क्यों है? बस वो वही राज चाहते हैं जिसमें सारा का सारा अधिकार, सारा सारे विशेषाधिकार ब्राह्मण के पास हो और बाकी सिर्फ सिर्फ नीच और शूद्र बने रहें। जिनकी उनको जरूरत होगी उन्हें वो क्षत्रिय वैश्य के रूप में भर्ती कर लेंगे और उन्हीं के द्वारा शोषण करवाएंगे, अपने बैठ के मौज करेंगे। इसीलिए स्वामी विवेकानंद जी कहते थे कि केरल ब्राह्मणवाद और जातिवाद का Mad Asylum, पागल खाना है। Video में बस इतना ही। बाकी आप सतर्क रहें, सजग रहें, स्वस्थ रहें। Video को लाइक करें, Video पे अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में दें, Video को शेयर करें और चैनल को subscribe कर बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आगे आने वाली Video की नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। हम आगे महामाता नांगेली के जीवन संघर्षों पर भी Video लाने वाले हैं, तो उसकी सूचना आपको मिल सके, इसके लिए आपको इस चैनल को subscribe कर बेल आइकन को दबा देना होगा ताकि आपको उस Video के आने पर, अपलोड होने पर नोटिफिकेशन मिल सके। तब तक अपना ख्याल रखें, फिर मिलेंगे अगली Video में। जय bahujan, जय मूल निवासी। बहुत बहुत साधुवाद।